Hello Kisan Bhaiyon Ram Ram, स्वागत है आप लोग का एक बार फिर से Kisaan bazar bhav में। मैं सनी कुमार गुप्ता और आज की इस वीडियो में बात करें दोस्तों वेस्ट बंगाल और उड़ीसा के सभी बड़ी मंडियों में प्याज के भाव 8 सितंबर 2020 को क्या देखने को मिली है। तो दोस्तो मैं आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे आज धमाकेदार तेजी देखने को मिली है प्याज में। तो दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। धमाकेदार मैं बोलूँ तो मैं आपको मंडी में बता दूँ दोस्तों कि चार हज़ार रुपये तक प्याज देखने को मिली है। तो जानेंगे कौन सी मंडी में बिकी है चार हज़ार। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। जैसा कि दोस्तों आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे प्याज अपना जितना मतलब यदि ज़्यादा से ज़्यादा अगर मंडियों में तेज़ी आ रही है तो अपना प्याज बेचते रहिए, क्योंकि दोस्तों हो सकता है बारिश से सड़ने वाले प्याज के क्या कीमत बाद में घट भी सकती है। लेकिन दोस्तों आपने जो विवेक से काम जरूर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जानेंगे वेस्ट बंगाल के मेखलीगंज मंडी में जो कि सत्रह सौ पचास रुपये से लेकर दोस्तों अट्ठारह सौ पचास का भाव देखने को मिली है प्याज का। आवक दोस्तों यहाँ पे पाँच टन देखने को रही है। तो आइए किसान भाई जानेंगे उड़ीसा के मंडियों में क्या भाव रहे हैं प्याज के। तो दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे पश्चिम बंगाल के, तो मंडियाँ बहुत सी बंदी थी, लेकिन उड़ीसा के मंडियों के भाव में जान लेते हैं। तो अट्टाबीर मंडी की बात करूँ तो पच्चीस सौ रुपये से लेकर दोस्तों तीन हज़ार का भाव देखने को मिली है प्याज का। आवक दोस्तों जीरो पॉइंट चार टन देखने को रही है। बारगढ़ मंडी की बात करूँ दोस्तों यहाँ पे सोलह सौ रुपये से लेकर दोस्तों अट्ठारह सौ का भाव देखने को मिले है प्याज में। आवक दोस्तों दो पॉइंट पाँच संतावन टन देखने को रही है। भंजनगर मंडी की बात करूँ तो बाईस सौ रुपये से लेकर दोस्तों छब्बीस सौ का भाव देखने को मिला है। आवक दोस्तों यहाँ पे जीरो पॉइंट एक टन देखने को रही है। नेक्स्ट में हम बात करेंगे बिरम बिरमहारपुर मंडी में, जो कि यहाँ पे बाईस सौ रुपये से लेकर दोस्तों तीन हज़ार का भाव देखने को मिला है। आवक दोस्तों यहाँ पे एक पॉइंट पाँच टन देखने को रही है। नेक्स्ट में बात करेंगे बोलांगीर मंडी में, जो कि अट्ठाईस सौ रुपये से लेकर दोस्तों तीन हज़ार का भाव देखने को मिले हैं। आवक दोस्तों छः पॉइंट दो टन देखने को रही है। नेक्स्ट में हम बात करेंगे बोने मंडी में, जो कि दोस्तों यहाँ पे पैंतीस सौ रुपये से लेकर दोस्तों यहाँ पे पैंतीस सौ का भाव देखने को मिली है प्याज का। आवक दोस्तों तीन पॉइंट पाँच टन देखने को रही है। नेक्स्ट में बात करेंगे बौद्ध मंडी में, जो कि पच्चीस सौ रुपये से लेकर दोस्तों यहाँ पे तीन हज़ार का भाव देखने को मिला है। आवक दोस्तों जीरो पॉइंट तीन टन देखने को रही है। बात करेंगे नेक्स्ट में हिंडोल मंडी में, जो कि दोस्तों यहाँ पे बाईस सौ रुपये से लेकर दोस्तों पच्चीस सौ का भाव देखने को मिला है। आवक दोस्तों यहाँ पे दो टन देखने को रही है। नेक्स्ट में बात करेंगे हेंजी हेंजली क्यूट मंडी में, जो कि यहाँ पे दो हज़ार रुपये से लेकर दोस्तों छब्बीस सौ का भाव देखने को मिला है। आवक दोस्तों यहाँ पे अट्ठाईस टन देखने को रही है। नेक्स्ट में बात करेंगे जालेश्वर मंडी में, जो कि दोस्तों इक्कीस सौ रुपये से लेकर दोस्तों तेईस सौ का भाव देखने को मिली है प्याज का। आवक दोस्तों यहाँ पे साठ टन देखने को रही है। झारकुड़ा झारकुड़ झारसुगुड़ा मंडी की बात करूँ तो दो हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस सौ का भाव देखने को मिला है। आवक जीरो पॉइंट आठ टन देखने को रही है। केंदुपटना मंडी की बात करूँ तो दो हज़ार रुपये से लेकर दोस्तों तेईस सौ का भाव देखने को मिली है प्याज का।
आवक दोस्तों यहाँ पे साठ टन देखने को रही है। केसिंगा मंडी की बात किया जाए दोस्तों तो यहाँ पे पैंतीस सौ रुपये से लेकर दोस्तों चार हज़ार का भाव देखने को मिली है प्याज में। आवक दोस्तों यहाँ पे पंद्रह टन देखने को रही है। तुसुरा मंडी की बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे अट्ठाईस सौ रुपये से लेकर तीन हज़ार का भाव देखने को मिला है प्याज में। आवक दोस्तों यहाँ पे चार टन देखने को रही है। नेक्स्ट में बात करेंगे खुटबंद मंडी में, जो कि दोस्तों पच्चीस सौ रुपये से लेकर दोस्तों तीन हज़ार का भाव देखने को मिले है। आवक दोस्तों जीरो पॉइंट एक टन देखने को रही है। तो दोस्तों ये थी आज के वेस्ट बंगाल और ओडिशा के मंडियों के प्याज के भाव। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा। चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो दोस्तों यहाँ पे मैं शुरू में बताया आप लोग को कि प्याज में अभी आप लोग को क्या करना है। तो दोस्तों अगर प्याज आप, आप लोग के पास सड़ रही हैं या दोस्तों कुछ खराबी के चलते हो रही हैं तो दोस्तों उस प्याज को जल्दी से जल्दी निकाल दीजिए और दोस्तों वही अच्छा प्याज जो है उसको रोक के रखिए, क्योंकि दोस्तों नेक्स्ट टाइम में हो सकता है यहाँ पे प्याज की तेज़ी और आ सकती है। ठीक है दोस्तों, यही थी कुछ जानकारी, इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो इस वीडियो में आप लोग को बताया। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कीजिएगा। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।